हेलो दोस्तों, Study Mood में आपको स्वागत है। आज हम संविधान और शासन से बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर पंचायत राज देखेंगे। पंचायत राज, पंचायती राज व्यवस्था भी इसे बोल सकते हैं। कब इसे संवैधानिक दर्जा मिला, नगर पालिका नगर निगम वाला शासन क्या कहलाता है, ये सभी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होगा, शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। जो भी जानकारी दूंगा एकदम समझिए कि सरल भाषा में और आप समझ सकते हैं। इसके लिए आप लूसेंट भी पढ़ सकते हैं, लूसेंट बुक या ये वीडियो देख सकते हैं। ठीक, मैं आपको जानकारी दे दूँ कि BPSC, BPSC बहुत लोग देते होंगे, तो BPSC में ऐसा कोई भी साल नहीं है जो कि प्रीलिम्स एग्जाम का जब भी लिया है एग्जाम वो उसमें BPSC में क्वेश्चन यहाँ से आता ही है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर हो जाता है BPSC के लिए और अदर एग्जाम के लिए भी, जैसे कि आपको SSC में आता है, आपको रेलवे, एनटीपीसी, बिहार दरोगा, Bihar police कांस्टेबल, इस सब में भी यहाँ से आता है। FOREST GUARD में सिलेबस में ये साफ साफ मेंशन है, फॉरेस्टर में। तो यहाँ से देखिएगा कि जो भी क्वेश्चन बनेगा मैं आपको कराते चलूँगा और यहाँ पर जो भी पॉइंट बनेगा उसे भी बताते चलूँगा। लॉर्ड रिपन का सबसे पहले नाम आता है ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि पंचायती राज है क्या। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि से पहले आपको कनेक्ट करना पड़ता है, कनेक्ट हो जाइएगा तब समझ जाइएगा। देखिए, भारत में त्रिस्तरीय सरकार है। त्रिस्तरीय सरकार में इसकी तीन स्तर का, सबसे ऊपर वाला स्तर, फिर उसके बाद वाला स्तर, फिर उसके बाद वाला स्तर। ज़्यादातर विश्व में देखिएगा तो यही वाला स्तर मिलेगा आपको, दो स्तरीय सरकार मिलेगा। भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ पर त्रिस्तरीय सरकार मिलेगा। त्रिस्तरीय का सरकार कहने का मतलब कि केंद्र स्तर पर, या भारत सरकार जिसे हम लोग बोलते हैं, तो केंद्र स्तर पर जो होते हैं जैसे लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति मिलकर, वो आपको प्रधानमंत्री मिलकर पूरे केंद्र स्तर का सरकार हुआ। ठीक, फिर आपको होता है क्या, राज्य स्तर पर, जैसे कि विधानमंडल का पार्ट हो गया, विधानसभा, विधान परिषद और राज्यपाल, मुख्यमंत्री भी जोड़ लीजिए उसमें, ये सब जो हो जाते हैं, मुख्यमंत्री होगा ही, विधान परिषद का सदस्य होगा या विधानसभा का, तो उसे आप ऐसे भी जोड़ सकते हैं, ऐसे भी, तो इसे बोलते हैं राज्य सरकार। ठीक, और एक निचले स्तर का सरकार का गठन किया गया है भारत में, जो कि विश्व में सबसे पहला भारत ऐसा देश है जो निचले स्तर के सरकार का गठन किया गया है। ये जो है, ये कौन सा कहलाता है, तो ये कहलाता है आपको पंचायती राज व्यवस्था, पंचायत राज। ठीक, ये हमारे गांव के शासन के बारे में बताता है, हमारे जिले के शासन के बारे में बताता है, हमारे गांव स्तर पर कैसे लोग शासन में आ जाएंगे उसके बारे में। तो इसके, इसी के लिए, शासन के लिए कि सभी लोग भागीदारी हों, इसके लिए पंचायती राज के लिए प्रावधान किया गया था। अब डीपीएसपी का आर्टिकल जाकर आज डीपीएसपी जो है, ये मैं आपको अगला लेक्चर बना दूंगा इस पर, आर्टिकल 40 तक देखिए, उसमें ये साफ साफ प्रावधान दिया हुआ है, ग्राम पंचायत के बारे में दिया हुआ है डीपीएसपी के आर्टिकल 40 देखिएगा तो राज्य के नीति तत्व जो कि आयरलैंड से लिया है उसका आर्टिकल 40 देखिए। अब यहाँ पर ऐतिहासिक पृष्ठभूमि देख लेते हैं। लॉर्ड रिपन ने एक संकल्प पत्र जारी किया था जिसे स्थानीय स्वशासन के लिए मैग्ना कार्टा कहा जाता है। ठीक, तो लॉर्ड रिपन को क्या बोल दिया जाता है इसी हैसियत से कि ये स्थानीय स्वशासन के पिता है। भारत में स्थानीय स्वशासन के पिता किसे बोला जाता है, लॉर्ड रिपन को। ये अठारह सौ बयासी में एक संकल्प पत्र जारी किए थे जिसे स्थानीय स्वशासन के मैग्ना कार्टा बोला जाता है। जैसे बोला जाता है संविधान का मैग्ना कार्टा कौन है, ध्यान रखिएगा, संविधान का मैग्ना कार्टा पूछे तो आपको डायरेक्ट फंडामेंटल राइट लगाना है, आर्टिकल 3 लगाना है। ठीक, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, क्योंकि उसमें फंडामेंटल राइट है, मौलिक अधिकार है, उसे संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। ठीक, ये बात ध्यान में रखिएगा। और ऐसे पूछे पंचायती राज के मैग्ना कार्टा तो जो लॉर्ड रिपन ने संकल्प पत्र जारी किया था उसे ही मैग्ना कार्टा कहा गया बाद में। अब यहाँ देखिए पंचायती राज का मूल उद्देश्य क्या है, कोई भी चीज़ बनाने के लिए, गठित करने के लिए उसका तो मूल उद्देश्य होगा ना जी, कोई भी शासन के निचले स्तर पर ले जाने के लिए। तो इसका मूल उद्देश्य जन भागीदारी, मीन्स कि सभी लोगों का भागीदारी हो, ठीक, और सुनिश्चित करना तथा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। लोकतांत्रिक दो चीज होता है, विकेंद्रीकरण होता है, एक केंद्रीकरण होता है। केंद्रीकरण में इसकी केंद्र एक ही जगह सभी शक्तियों को सिमट लो, वो केंद्रीकरण कहलाया। विकेंद्रीकरण में इसकी सभी शक्तियों को आप छीट दो, मतलब कि निचले स्तर पर दे दो, वो भी केंद्रीकरण किया, बहुत बहुत से लोगों के हाथों में शक्ति होगा, उसे विकेंद्रीकरण कहा गया, ठीक। तो गांधी जी का सपना था पंचायती राज कि गांव के लोग का भी शासन हो, अगर ग्राम उत्थान होता है तो अपने आप ही पूरा भारत उसमें उत्थान हो जाएगा। तो ये जो था वो आर्टिकल 40 में रखा गया और उसे जमीनी स्तर पर उतारा गया कब, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो पंचायती राज शुभारंभ जो स्वतंत्र भारत में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को आपको जवाहरलाल नेहरू जो हमारे प्रथम प्रधानमंत्री थे, ठीक, ये राजा राजस्थान के नागौर जिला, राजस्थान जो है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है जो कि पाकिस्तान के बॉर्डर मिलता है यहाँ पर राजस्थान का। नागौर जिला से शुरू हुआ। कब हुआ था? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। गांधी जी की जयंती 2 अक्टूबर को पड़ता है, ये सभी लोगों को पता होना चाहिए। उनकी जयंती पर ही उनका जो विचार था, उनका जो सपना था वो पूरा करने के लिए, ठीक। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को फिर से आप जवाहरलाल नेहरू ने आंध्र प्रदेश, पूरे आंध्र प्रदेश में ये पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन कर दिया, लागू कर दिया, ठीक। अब यहाँ पर याद रखिएगा, पंचायती राज व्यवस्था तो उद्घाटन कर दिया, लागू कर दिया गया, सब कर दिया गया, लेकिन संविधान में ऐसा कुछ उल्लेख नहीं किया गया था, संविधान में ऐसा कुछ जोड़ा नहीं गया था इसके अलग चैप्टर के रूप में। तो क्या करते थे लोग कि इसका मिसयूज करते थे। अगर मान लीजिए कि आप आ, क्लास है, ठीक, क्लास में अगर मोनिटर नहीं रहता है, मान लीजिए किसी को मोनिटर नहीं नियुक्त किया या किसी को टीचर नहीं है, तो देखते हैं बाहर आते जाते हैं, लड़का आते जाता है, जाता जाता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन वही मोनिटर या आप देखिएगा कि कोई नियुक्त कर दिया जाता है टीचर कि कोई आए जाना, तो वो लड़के अच्छे से बैठ कर पढ़ते हैं। उसीलिए इसमें कुछ कानून बनाया गया, मोनिटर और टीचर के पास कुछ कानून होता है, उस कानून के तहत ही कोई कार्रवाई करता है क्लास में, ठीक। वैसे ही आपको इसमें कुछ कानून बनाया गया, उस कानून को शक्ति देने के लिए ही संवैधानिक संशोधन किया गया। वो आगे हम देखेंगे कौन सा संवैधानिक संशोधन किए गए थे। पंचायत को यदि किसी विधि के अधीन पहले ही विघटित कर दिया जाता तो उसके अवधि के अपने प्रथम अधिवेशन के लिए नियत तारीख से पाँच वर्ष, मीन्स कि मान लीजिए कि आज पंचायती राज के चुनाव हुआ, आज बने मुखिया जी और कल ही जाकर पंचायत को विघटित कर दिया जाए या परसों ही विघटित कर दिया जाए, तो फिर से चुनाव होगा, याद रखिएगा, फिर से चुनाव होगा और आज से जोड़ा जाएगा। मतलब कि जब आपको चुनाव हुआ था पहले, उस समय से पाँच वर्ष जोड़ा जाता है, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि साफ साफ लिखा हुआ है क्या कि पंचायत अधि किसी अवधि के अधीन पहले ही विघटित कर दिया जाता है तो उसके उस उसकी अवधि अपने प्रथम अधिवेशन, यहाँ पर देखिए प्रथम अधिवेशन की नियत तारीख से पाँच वर्ष होगी, जो कि आर्टिकल दो सौ तिरालीस के, यहाँ पर देखिए दो सौ तिरालीस के किसमें दिया है, अंग में दिया है। अब यहाँ पर अगला पॉइंट देख लीजिए, यदि किसी पंचायत को समान पूर्व विघटित कर दिया जाता है तो उसका निर्वाचन छः महीने के भीतर शेष अवधि के लिए कराया जाएगा। मीन वही बात हुआ कि निर्वाचन जो है ये छः महीने के भीतर कराना होगा, फिर से चुनाव कराना होगा, ठीक। अगर वो पहले ही विघटित कर दिया जाता है या लोग मृत्यु हो जाते हैं या कुछ भी ऐसा, तो ये कब नहीं होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। किंतु यदि पंचायत ऐसे समय विघटित किया जाता है जब किसी अवधि छः महीने से कम बची हो तो शेष अवधि के लिए निर्वाचन नहीं होता है, ठीक। यहाँ पर देखिए निर्वाचन कराना जरूरी नहीं होता है, ठीक।
जरूरी नहीं है। मान लीजिए कि आ, हम साढ़े चार साल अपना कर लिए, मुखिया रहे, मुखिया बन गए, ठीक, और फिर हमारा मृत्यु हो गया, ठीक, तो अब छः महीने के लिए ये जो सीट खाली है इसके लिए चुनाव नहीं होगा। जब पूरा चुनाव एक साथ होगा उसी समय वो भी चुनाव हो जाएगा, ठीक। लेकिन छः महीना से ज़्यादा का सीट खाली है ज़्यादा दिन के लिए, तो वो छः महीने के अंदर वो भरना होगा। अब यहाँ पर देखिए अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस के चौका कहता है अनुसार कोई भी सदस्य बनने के लिए, यहाँ पर जो है पंचायत का सदस्य बनने के लिए ये इक्कीस वर्ष में इसके चुनाव में लड़िएगा ना जी, चुनाव उनाव में लड़िएगा, मुखिया उखिया का तो कभी मुखिया लड़कर देख लीजिए, इक्कीस वर्ष होता है, ठीक। अब यहाँ पर जो वोट डालने लोग जाते हैं, वोटर में आईडी में आपका नाम अठारह वर्ष पर ही हो जाता है, तो अठारह वर्ष पर इसे ध्यान में रखिएगा, वोट डालने का आयु अठारह वर्ष है। अब तिहत्तरवां संविधान संशोधन, देखिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन इसीलिए किया गया था कि ये पंचायती राज तो लागू कर दिया गया था, लेकिन भारत है, भारत में तो ऐसे कोई भी कानून जब तक उस पर सख्त कानून नहीं बनता, सजा नहीं बनता या कुछ ऐसा प्रावधान नहीं किया जाता वो तो फिर होगा नहीं। और फिर इसका पैसे के भी बात था, कभी पैसा आवंटित होता था सरकार द्वारा, कभी नहीं, ये सरकार में रख दिया गया था। जो आपको राज्य वाला लिस्ट है ना, तीन लिस्ट है ना, सेंटर है, राज्य है और आपको जो एक दोनों का है समवर्ती सूची है, तो राज्य वाला में रख दिया गया था। तो उसके कारण कभी जारी करता था कभी नहीं जारी, एक एक मुखिया पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल तक बने रहते थे, ठीक, कोई वैल्यू था नहीं उन लोगों का, बस मुखिया जी मुखिया जी कहलाते रहते थे। कि आज भी अपने गाँव में जाइएगा तो इसे मुखिया मिलेंगे जो कि कभी मुखिया नहीं थे, आज से बीस साल पच्चीस साल पहले वो मुखिया थे और वो लगातार मुखिया थे, लेकिन उस समय मुखिया का कभी भी शक्ति उतना नहीं दिया गया था, ठीक, आज से मतलब तीस साल पहले की हम बात करें। तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज से संबंधित है, ये किससे है? तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज से है। इसके द्वारा संविधान के भाग नौ, यहाँ देखिए साफ साफ संविधान में प्रावधान किया जा रहा है, इसके संविधान में लिखा जा रहा है, ठीक, जोड़ा जा रहा है, कोई भी बात लिखा नहीं, जोड़ा जा रहा है। संविधान के भाग नौ में अनुच्छेद दो सौ तिरालीस क से लेकर ड़ तक सोलह अनुच्छेद जोड़े गए, किसके लिए? पंचायती राज के लिए, और अनुसूची ग्यारह में प्रावधान किया गया, ठीक। तो इसे ध्यान में रखिएगा, भाग नौ अनुसूची ग्यारह आर्टिकल दो सौ तिरालीस से आपको क से लेकर ड़ तक, इसे इंग्लिश में भी आप कर सकते हैं, क को ए मान लीजिएगा। ऐसे प्रावधान किया गया था पंचायती राज में। और प्रावधान जैसे ही हुआ इसका पैसे का कैसे बंदोबस्त होगा, इसमें प्रत्येक पाँच साल पर कौन चुनाव का, जैसे राज्य जो चुनाव आयोग हो ये चुनाव कराएगा, ठीक है, राज्य वित्त आयोग पैसे का आपको लेगा पैसा, केंद्र सरकार भी कुछ पैसा देगा आपको, राज्य सरकार का जिम्मा दिया गया है तो राज्य सरकार भी पैसा देता है, कहाँ से राज्य सरकार पैसा लगा, ये सभी जो है ये आपको इसमें जोड़े गए। अब जोड़े गए तो मुखिया लोग के ज़्यादा वैल्यू फिर हो गया। यहाँ पर देखिए वर्ष, यहाँ पर देखिए वर्ष उन्नीस सौ छियासी में एम एल सिंघवी समिति सिफारिश के आधार पर तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा देने के लिए कहा गया था। अब यहाँ पर बहुत से ऐसे बनाए गए थे, मैं लास्ट वीडियो में कराऊंगा, बहुत से ऐसे समिति बनाए गए थे जिसमें से एक समिति जो है ये बोला था कि देखिए पंचायती राज को असल सही में सफल बनाना चाहते हैं और सही में चाहते हैं कि इसका आधार दिखे, इसका साफ साफ देखे कानून का व्यवस्था और साफ साफ देखे कि लोग ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं, तो इसे आपको संवैधानिक दर्जा देना पड़ेगा। और ये कौन से समिति ने कहा था, तो नाइनटीन एटी सिक्स में एम एम यहाँ पर एल एम सिंघवी समिति ने कहा था। यह उसी समय का दौर है जब राजीव गांधी होते थे। वर्तमान में पंचायती राज व्यवस्था देखिए, वर्तमान में जो है पंचायती राज व्यवस्था कहाँ कहाँ नहीं लागू है, नागालैंड में, मेघालय में, मिजोरम को छोड़कर अन्य सभी राज्यों में तथा दिल्ली को छोड़कर अन्य सभी केंद्र शासित प्रदेशों में पंचायती राज व्यवस्था लागू है, लेकिन इस जगह पर नहीं लागू है। कौन कौन मैंने बताया, फिर से आप देख लीजिए, फिर से नाम पढ़िए कौन कौन मैंने बताया आपको, लिखा हूँ यहाँ पर कि ये कहाँ नहीं पंचायती राज व्यवस्था लागू है, ये आपको क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछता है बार बार।
तो यहाँ पर हो जाएगा वर्तमान में जो मिजोरम है, यहाँ पर आप देख सकते हैं पंचायती राज व्यवस्था नहीं लागू है, ठीक। और ऐसे ऐसे देगा कभी भी क्वेश्चन तो आपको आराम से क्वेश्चन को लगा लेना है, ठीक, क्योंकि कभी भी ऐसे ही क्वेश्चन देता है, जैसे कि वर्तमान में पंचायती राज व्यवस्था कहाँ कहाँ नहीं लागू है, नागालैंड, मेघालय, मिजोरम को छोड़कर सभी राज्यों में लागू है, और यहाँ पर दिल्ली को छोड़कर सभी राज्यों में लागू है, तो ऐसे आप याद कर सकते हैं। अब तिहत्तरवां संविधान संशोधन का कुछ बातें तो होगी महत्वपूर्ण, कुछ बातें इसमें लिखा होगा, कुछ बातें जो महत्वपूर्ण है। इसके द्वारा पंचायती राज के त्रिस्तरीय ढांचे का प्रावधान किया गया। त्रिस्तरीय में इसकी पं, पं, एक तो सरकार हमारे भारत में त्रिस्तरीय है, ऊपर से पंचायती राज व्यवस्था भी बनाया गया तो उसका भी त्रिस्तरीय बनाया गया था। अब कौन कौन स्तर का ये भी मैं बताऊंगा। जैसे ग्राम स्तर पर, जो हमारे गाँव वाला स्तर पर है ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत का चुनाव होता है ना हर पाँच साल में, ठीक। प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति, इसका भी चुनाव होता है प्रत्यक्ष रूप से, ठीक। तो ये जो प्रखंड स्तर पर है प्रखंड समिति तथा जिला स्तर पर, तो जिला स्तर पर क्या हो जाएगा यहाँ पर जिला परिषद का चुनाव। तो ये आपको तीन रखा गया, ठीक। आपको ग्राम जो है ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद, ये तीनों स्तर पर जिला पर यहाँ पर ये हो गया। और प्रखंड या ब्लॉक स्तर पर क्या हो जाएगा पंचायत समिति, और गांव स्तर पर ये आपको ग्राम पंचायत। ये तीनों नाम याद रखिएगा, दे देता है सजाने के लिए। ग्राम पंचायती राज संस्था के प्रत्येक स्तर के लिए एक तिहाई जो स्थान है उसे आवंटित कर दिया गया, कहाँ, महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए आवंटित कर दिया गया कि महिलाएं आएंगे उत्थान होगा। लेकिन एक दुर्भाग्य की बात यह है कि पंचायती राज व्यवस्था में तो कर दिया गया, ये बात सही है, लेकिन अगर यही लोकसभा और राज्यसभा और विधानसभा में भी हो जाए तो बहुत ही अच्छा होगा और भी तीव्र गति से महिलाएं आगे बढ़ेंगी, ठीक। तो ये प्रावधान किया एक, एक तिहाई सीट इन लोगों के लिए आरक्षित होगा। और बहुत पहले आप देखिएगा तो बंद तो जाती थी, लेकिन लोग उनके जैसे कि उनके हस्बैंड शासन चलाते थे या उनके बेटा शासन चलाते थे, बस नाम अभी भी बहुत जगह पर आप देखिएगा अपने गांव परिवेश में देखिएगा कि बस मुखिया जी मुखियाइन जी बस नाम की है, क्योंकि उनको आरक्षण मिल रहा है, छूट मिल रहा है, इसलिए वो खड़ा हो जाती हैं और ये बस उनके जगह पर कोई और ही काम अपना पावर इस्तेमाल करता है, ठीक। लेकिन ये सही नहीं है, ये एक दिन बदलेगा, बहुत जल्दी बदलेगा, ठीक। इसका कार्यकाल पाँच वर्ष निर्धारित किया गया है। पंचायत भंग होने के छः वर्ष छः माह के अंदर आपको चुनाव कराना होता है। मीन्स कि मान लीजिए पाँच वर्ष है, पाँच वर्ष के पहले ही मान लीजिए दो वर्ष काल काल किए, दो वर्ष चला और पंचायत भंग हो गया तो फिर से चुनाव छः महीने के अंदर आपको कराना ही पड़ेगा। छः महीना है आपको समय दिया जाता है राज्य निर्वाचन आयोग को। राज्य के संचित निधि से इन संस्थाओं को अनुदान देने की व्यवस्था है। राज्य के संचित निधि से यहाँ पर देखिए ये अनुदान में इसकी पैसा देने की व्यवस्था है। नोट, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद पंचायती राज व्यवस्था का निर्माण करने वाला प्रथम जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है उसके बाद जो प्रथम राज्य जो निर्माण किया था वो है कर्नाटक, और जो सबसे पहले लागू हुआ था पंचायती राज व्यवस्था वो नागौर जिला में, लेकिन संवैधानिक संशोधन द्वारा जो सबसे पहले लागू हुआ था वो कर्नाटक में, ये भी याद रखिएगा, दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक। तो ये याद रखिएगा। अब देखिएगा कि अब अब जो पंचायती राज व्यवस्था इस तरह से लागू हुआ, इस तरह से पैसा आता है करोड़ों रुपया सड़क बनवाने के लिए, नली बनवाने के लिए, तो चुनाव देखिएगा तो बड़ा जोर शोर से होता है, बड़ा पैसा लोग बांटते हैं चुनाव में, आप देखे होंगे पंचायती राज व्यवस्था में। इसीलिए क्योंकि संवैधानिक संशोधन हुआ, संविधान में उसको दर्जा दिया गया और उसके लिए पैसा का व्यवस्था किया गया, उसके हर पाँच साल के बाद चुनाव होगा इसका व्यवस्था किया गया, कौन कौन खड़ा होगा इसका व्यवस्था किया गया, और इसमें पैसे का जहाँ व्यवस्था होता है आप तो समझते हैं भीड़ तो लगेगा ही। अब चौहत्तरवां संविधान संशोधन, चौहत्तरवां संविधान संशोधन क्या है अब ये देख लेते हैं। एक तो हम जो ग्राम वाला है शासन देख लिए, चौहत्तरवां में क्या हुआ था, इसमें क्या हुआ था? तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन ने नगरपालिका से संबंधित है। किससे संबंधित है? नगरपालिका। शहर में रहते होंगे तो इसका नाम सुने होंगे। इसके द्वारा संविधान के भाग नौ का अनुच्छेद दो सौ तिरालीस त से लेके यहाँ से ड़ तक तो वही था आपको पंचायती राज, फिर त से लेके छ य छ तक, य मीन्स की य छ तक, य तक जाइए, फिर छ च फिर क ख च च तक आइए, य छ तक, और बारहवीं अनुसूची का प्रावधान किया गया था। बारहवीं अनुसूची में ये जोड़ा गया कौन? नगर पालिका। ध्यान में रखिएगा क्या बता रहा हूँ, नगर पालिका जोड़ा गया था आपको त से य छ तक जो आर्टिकल है बारहवीं अनुसूची में जोड़ा गया, और ये भी आर्टिकल भी आपको याद रखना चाहिए। और भाग जो है न क में जोड़ा गया था। इसमें अठारह विषय थे। इसमें कितने विषय थे? अठारह। अब आपसे कोई पूछ दे कि इसमें तो अठारह विषय थे, बात सही है, ठीक, इसमें अठारह विषय क्यों, आखिर अठारह विषय क्यों इसमें लाए गए थे? तो वो विषय आपको हर विषय, जैसे पंचायती राज व्यवस्था में भी विषय का प्रावधान दिया है, उनतीस को विषय है कि आपको इस विषय पर कानून बनाना है और ये कानून बनाते हैं यही सब, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सब दिया गया, विषय का प्रावधान किया गया। इसमें भी नगरपालिका का बारहवीं अनुसूची में वर्णित कुल अठारह विषय पर विधि बनाने का प्रधान की शक्ति दिया गया, विधि में इसकी कानून बनाने का शक्ति। वैसे ही आपको पंचायती राज में देखिएगा तो उनतीस विषय दिया गया है। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के मुख्य बातें यहाँ पर है। ये चौहत्तरवें संविधान संशोधन जो है ये भी मुख्य बातें यहाँ पर देख लीजिए। ये जब हुआ था ना, तिहत्तरवा हुआ था आपको, उसके कुछ समय बाद ही चौहत्तरवा हुआ था। जैसे तिहत्तरवा जो हुआ था ये उन्नीस सौ तिरानवे द्वारा बचाया जाता है, इसे संवैधानिक दर्जा मिला गया, और उसी समय जस्ट आगे कुछ चौहत्तरवा संविधान संशोधन हुआ जो कि उसे भी संवैधानिक दर्जा दिया गया था। ये दोनों याद रखिएगा। नगर पालिकाओं में इसमें भी आप देखिए एक तिहाई जो है ये महिला के लिए सीट आरक्षित है। नगर पालिका संस्थाओं का कार्यकाल पाँच वर्ष का होगा, इसका भी पाँच वर्ष का कार्यकाल होगा। विघटन की स्थिति अगर विघटित हो जाती होती है तो छह वर्ष के अंदर आपको चुनाव कराना ही होगा। पंचायती राज में सुधार के लिए हुई गठित समिति। अब यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है, इसे आप ध्यान से देखिएगा। पंचायती राज के लिए जो महत्वपूर्ण गठित की गई थी ये समिति, उसके बारे में मैं बता दूं। देखिए नगर पालिका के प्रकार भी होता है, जैसे कि आपको नगर पंचायत होते हैं, नगर परिषद होते हैं और नगर निगम होते हैं। ये ऐसे देख तीन भाग बांटा गया है, मैं आपको इसलिए यहाँ पर नहीं बताया कि मैं आपको बस ये बताना चाहता हूँ कि सर्वप्रथम जो है नगर निगम का व्यवस्था ये मद्रास में किया गया था। मद्रास जो चेन्नई के नाम से भी जाना जाता है, जो कि आपको पड़ेगा तमिलनाडु में, सोलह सौ अठासी में की गई थी सबसे पहले, ये याद रखिएगा, इसे मत भूलिएगा, ठीक। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि जो नगर पंचायत होता है ये ऐसे ग्रामीण क्षेत्र होते हैं जो कि छोटे नगर में परिवर्तित होने जा रहे हैं। नगर परिषद किसे कहते हैं? तो छोटे नगर क्षेत्र वाले को नगर परिषद कहते हैं। और नगर निगम भी लोग पूछ देते हैं ये क्या होता है, तो बड़े जो नगर क्षेत्र वाले होते हैं वो बड़े नगर निगम कहलाते हैं, बड़े क्षेत्र वाले नगर। <clears throat> माफ कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए पंचायती राज व्यवस्था में सुधार हेतु जो गठित समिति है उसके बारे में हम देख लेते हैं जल्दी से। यहाँ पर देखिए बलवंत राय मेहता समिति, सबसे पहला जो समिति था पंचायती राज के लिए बलवंत राय मेहता समिति था। उन्नीस सौ सत्तावन में यह गठित किया गया था। इन्होंने अपना सिफारिश दिया था उन्नीस सौ सत्तावन में कि त्रिस्तरीय आपको पंचायती राज व्यवस्था होना चाहिए। इनका ये सिफारिश है, महत्वपूर्ण सिफारिश है, इसे याद रखिएगा। फिर दूसरा में देखिए ये कौन सी समिति गठित किया गया था और इनका क्या सिफारिश था, तो अशोक मेहता समिति। अशोक मेहता समिति का क्या सिफारिश था, जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर जो मोरारजी देसाई की सरकार थी उस समय आपको उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर में आपको आपातकाल लागू हुआ था, तो उसके बाद आपको जनता दल की सरकार बनी थी। तो ये अशोक मेहता समिति बोले थे दो स्तरीय वाला पंचायती राज व्यवस्था, ठीक। फिर पीबी के राय समिति जो है उन्नीस सौ पचासी में गठित हुआ और उसके एक साल बाद ही एल एम सिंघवी समिति, एल एम सिंघवी समिति बहुत ही महत्वपूर्ण है जो कि संवैधानिक दर्जा के लिए बोला था, ठीक। तो ये उन्नीस सौ छियासी में इसका गठन हुआ था। फिर आप देखिएगा कि एक चौसठवां संविधान संशोधन जो कि याद करना उतना जरूरी नहीं है, नाइनटीन एटी नाइन में हुआ था। और तिहत्तरवा तो हुआ, चौहत्तरवा हुआ, तो तिहत्तरवा वाले पंचायती राज व्यवस्था को आपको मिल गया संवैधानिक ज़्यादा, और चौहत्तरवा वाले नगर जो भी नगर निगम वाला है जो उनको शासन चलाने के लिए वो मिल गया, ठीक, नगर पालिका वाला। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो भी पॉइंट बनता था मैंने आपको सिंपल और साधारण भाषा में बताने की कोशिश किया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होगा मैं वीडियो में करा दूंगा। जितना भी क्वेश्चन Bpsc में आया है और जो भी क्वेश्चन अलग अलग पीसीएस में आया है सभी क्वेश्चन मैं करा दूंगा, ठीक। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।